दोस्तों, ये है Qubo ब्रांड का एक और प्रोडक्ट। ये है स्मार्ट tyre inflator. इसे यूज़ करके आप अपने साइकिल में, फुटबॉल में, कार के tyres में, स्कूटर के टायर में हवा भर सकते हैं। आज की तारीख में जो टायर inflators हैं, इन्हें आपको डेफिनेटली घर पर या फिर आपके पास कार है तो उसमें ज़रूर रखना चाहिए। कुछ डूज एंड डोंट्स भी है जिसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और ये जो प्रोडक्ट है इसे चेक करते हैं। वैसे अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, व्यू प्रोडक्ट करके लिंक है स्क्रीन के ऊपर आपको दिख जाएगा, उसे टैप कीजिए और वहाँ से आप ये जो प्रोडक्ट है इसे खरीद पाएंगे। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते रहिए। तो ये देखिए, ये इस प्रकार की बॉक्स पैकिंग में आता है और यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया हुआ है car, motorcycle, bicycle, electric bicycle और बॉल के लिए आप इसे यूज़ कर पाएंगे। तो मल्टीपर्पज़ portable डिवाइस है, एलईडी इंडिकेटर के साथ में आता है, मल्टीपल नोजल्स इसमें दिया हुआ है और PSI levels maximum 150 वो यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। प्रीसेट प्रेशर्स के साथ में आता है, ऑटो कट ऑफ और इमरजेंसी लाइटिंग भी इसमें दिया हुआ है। इसमें 2000 mAh की बैटरी है जो कि बॉक्स पर क्लियरली मेंशन किया हुआ है। तो चलिए इसे मैं खोल देता हूँ, देखते हैं कि बॉक्स में क्या-क्या है। इसके ऊपर ये स्टिकर लगा हुआ है, इसे मैं निकाल देता हूँ और ये लीजिए, बॉक्स के अंदर प्रोडक्ट को इस प्रकार से पैक किया हुआ है। ये है inflator. इनफैक्ट मैंने बहुत सारे inflators यूज़ किया है, ये वाला काफ़ी कॉम्पैक्ट है, खास करके अगर आप इसका ये डायमेंशंस कंसिडर करें तो। इसके ऊपर ये फिल्म लगा हुआ है, इसे मैं निकाल देता हूँ और यहाँ पर ये बटन्स दिया हुआ है, यहाँ पर वेंट्स दिया हुआ है। इनफैक्ट जितने भी ये inflators आते हैं मार्केट में उनमें वेंट्स होता है, वेंट्स को आपको कवर नहीं करना है जब कभी आप इन्हें यूज़ करते हैं तो। और ये देखिए ऊपर यहाँ पर आपको जो पाइप है उसे कनेक्ट करना है और यहाँ पर टाइप सी पोर्ट दिया हुआ है, प्लस यहाँ पर टॉर्च लाइट भी है। फिलहाल देखते हैं कि बॉक्स में और क्या-क्या है। ये देखिए Qubo ब्रांड जो है ये हीरो ग्रुप का वेंचर है और यहाँ पर वारंटी के बारे में जानकारी दिया हुआ है और यूज़र मैनुअल यहाँ से आप डाउनलोड कर पाएंगे। क्यूआर कोड दिया हुआ है और ये जो सेक्शन है इसके अंदर बहुत सारे एक्सेसरीज़ है, जिसमें एक तो ये पाउच दिया हुआ है जिसे यूज़ करके खास करके अगर आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं या फिर इसे कार में स्टोर करना चाहते हैं तो ये जो पाउच है इसमें डाल के रखिए और पाउच में ही आप ये सारे जो एक्सेसरीज़ है इन्हें भी डाल सकते हैं। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट एयर होज़ है और ये जो भाग है इसे आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ पर इस प्रकार से लगाना है। ये जो थ्रेड है ये स्टेनलेस स्टील मटेरियल से बना हुआ है, तो क्वालिटी इसकी काफ़ी बढ़िया है। और ये जो भाग है ये रबर का बना हुआ है। जो एयर नोज़ल है ये एल्यूमिनियम का बना हुआ है। इस प्लास्टिक पाउच में USB to type C cable दिया हुआ है और ये कुछ एक्सेसरीज दिया हुआ है जिसे आप फॉर एग्जांपल ये जो पिन है इसे यूज़ करके जो बॉल है उसमें आप हवा भर पाएंगे और ये अन्य एक्सेसरीज दिया हुआ है जिन्हें अगेन आप यूज़ कर पाएंगे। चलिए अब ये जो प्रोडक्ट है इसे चेक करते हैं। इसे मैं पहली बार ऑन करने वाला हूँ, तो उसके लिए यहाँ पर ये बटन दिया हुआ है, ये देखिए ये एक तरह से वॉकी टॉकी की तरह दिखता है। तो चलिए इसे चेक करते हैं। ये जो बटन है पावर बटन, इसे प्रेस करके अगर आप होल्ड करेंगे, ये देखिए यहाँ पर एलईडी इंडिकेटर्स मिलता है। अब अंधेरे में ये जो डिस्प्ले है ये अच्छी तरीके से विजिबल है और ये देखिए यहाँ पर ये जो बैटरी इंडिकेटर है ये ग्रीन दिखा रहा है, फुल है। ये स्पेशली जो बैटरी का साइन है ये कलर में है और यहाँ पे कुछ बटन्स दिया हुआ है। प्लस ये जो टॉर्च है यहाँ पर, इसे ऑन करने के लिए ये जो ऊपर का बटन है इसे आपको प्रेस एंड होल्ड करना है। ये देखिए जो टॉर्च है ये अब ऑन हो गया है। ऑफ करने के लिए प्रेस एंड होल्ड और ये ऑफ हो गया है। यूज़ करना बहुत ही आसान है। यहाँ पर ये सर्कुलर रबर बटन्स दिया हुआ है, प्लस एंड माइनस आप जो वैल्यूज़ है उसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये जो एम बटन है इससे आप जो मोड है, ये देखिए बास्केटबॉल, ये हो गया यूज़र स्पेसिफाइड मोड, ये हो गया कार, ये हो गया बाइक, ये है साइकिल। तो ये सारे मोड्स अवेलेबल हैं, इन्हें आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और ये जो PSI वैल्यूज़ है, अगर आपको ये चेंज करना है, आपको कोई दूसरा फॉर्मेट चाहिए तो उसे भी आप चेंज कर सकते हैं। उसके लिए ये जो बटन है इसे प्रेस करके ये देखिए अब ये बार में हो गया है, ये K P A, K G slash C M square और ये PSI। तो इसमें आप सेटअप कर सकते हैं। तो चलिए इसे आउटडोर चेक करते हैं। तो यहाँ पर मैं ये जो tyre inflator है इसे यूज़ करके जो कार है इसका जो tyre है इसमें मैं हवा टॉप अप करने की कोशिश करता हूँ। तो इसे मैं यहाँ पर कनेक्ट करता हूँ। ये लीजिए, आपको इस प्रकार से इसे कनेक्ट करना है। उसके बाद में मैं इसे ऑन करता हूँ, प्रेस एंड होल्ड। अब ये ऑन हो गया है। और जो PSI लेवल है नॉर्मली 32 33 रखते हैं, तो मैं उसे मैनुअली सेट करता हूँ 32 पे, ये लीजिए। और इसे मैं प्रेस करता हूँ, फ़िलहाल 30 है, ये देखिए 31 हो गया है, 31.5। और ये 32।
और अब ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो गया है। डूज एंड डोंट्स की अगर बात करें तो ये जो tyre inflator है इसे आपको इस प्रकार से यूज़ करना है ताकि ये ज़्यादा हीटअप ना हो। फॉर एग्जांपल जो कार है इसके चारों tyres अगर मान लीजिए पंचर हो चुके हैं तो उन्हें आप भर सकते हैं, लेकिन दो tyres भरने के बाद जो बैटरी है वो ड्रेन हो जाएगा, तो आपको चार्जिंग पे रखना पड़ेगा। लेकिन जब आप एक टायर भरेंगे उसके बाद में थोड़ा सा रेस्ट दीजिए ताकि ये जो डिवाइस है ये ठंडा हो जाए, क्योंकि जितना ज़्यादा हीट होगा और हीट कंडीशन में अगर आप उसे ज़्यादा यूज़ करेंगे तो ये जो प्रोडक्ट है ये जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो ज़्यादा हीटअप होने नहीं देना है, आपको इसे स्पेयरिंगली यूज़ करना है। और इसका जो बेस्ट यूसेज है वो है टॉपअप के लिए, मतलब कि गाड़ी में ऑलरेडी हवा है और मान लीजिए एक या दो पॉइंट्स ऊपर नीचे है, तो वैसे सिचुएशंस में ये जो डिवाइस है आप इसे यूज़ कर पाएंगे। और ख़ास करके अगर आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो उस दौरान ये जो प्रोडक्ट है ये ख़ास करके काफ़ी काम में आ सकता है, क्योंकि आज की तारीख में ज़्यादा करके जो tyres हैं वो ट्यूबलेस tyres हैं। और मान लीजिए आप कहीं पर गए हुए हैं और वहाँ पर अगले दिन जो टायर है वो पंचर हो गया है, आप ये जो डिवाइस है इसे यूज़ करके टायर में एटलीस्ट कुछ हद तक हवा भर सकते हैं। उसके बाद में आप नियरेस्ट पंचर स्टेशन पर जाकर जो टायर है उसे रिपेयर कर सकते हैं। तो आज की तारीख में डेफिनेटली ये जो प्रोडक्ट है आपको आपकी गाड़ी में रखना चाहिए। देखिए बैटरी लाइफ की अगर बात करें तो दो tyres, कार के जो tyres हैं उन्हें ये पूरी तरीके से भर सकता है। उसके बाद में इसका जो बैटरी है वो ड्रेन होने वाला है। इसमें 2000 mAh की बैटरी है और जब आप हवा भरते हैं और वो जो डिज़ायर्ड वैल्यू है जब वो पहुंच जाता है तो ये जो सिस्टम है ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है। इस प्रोडक्ट का प्राइसिंग है 2800 रुपीज़ के आसपास। अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।